Hello everyone, welcome to our channel. आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ कली कटिंग के पैटर्न का फॉर्मूला शेयर करने वाली हूँ। चाहे आप अनारकली बनाएँ या कलीदार lehenga बना रहे हैं, गाउन बना रहे हैं, कुछ भी चीज आप बनाए कली वाली, तरीका सेम रहेगा कलियाँ निकालने का। चाहे साइज कुछ भी हो, आप इस तरीके को देखकर किसी भी साइज की कलियाँ कट कर सकते हैं किसी भी ड्रेस के लिए। हम यहाँ पर 20 कली लहंगे के लिए कटिंग कर रहे हैं। 20 कली का lehenga है तो इसके लिए आपको दो मेजरमेंट चाहिए। सबसे पहला है वेस्ट यानी कि कमर। तो कमर का नाप आपको बॉडी से लेना है, जो कि मेरा 38 आया था, मैंने उसमें 2 इंच की लूजिंग दी तो वो 40 हो गया यानी 40 हो गया। उसके बाद लंबाई का नाप हमें चाहिएगा तो 43 यानी 43 हमारी लंबाई है, फुल लेंथ। तो ये दो मेजरमेंट चाहिए आपको, लेंथ और वेस्ट। लेंथ मेरी 43 है और वेस्ट जो है वो 38 थी, तो मैंने 2 इंच की लूजिंग ली तो 40 हो गया। आपको भी 2 इंच ही लूजिंग लेना है। अब कली का शेप देखिए कुछ इस तरह का होता है हमारा, ठीक है। आधा आधा इंच इसमें दोनों साइड हमारा सिलाई में जाता है, कुछ इस तरह से सिलाई में जाता है। ऊपर भी हाफ इंच हमारा सिलाई में जाता है। अब कमर और लेंथ इन दोनों के मेजरमेंट से हम कली निकालते हैं। नीचे हमारा 1 इंच सिलाई में जाता है। अब देखिए नीचे का जो होता है कपड़ा वो आप कली के लिए 8 इंच ले सकते हैं, 9 इंच ले सकते हैं, 10 इंच ले सकते हैं, 11, 12 तक ले सकते हैं। ये आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड है और कपड़े के ऊपर डिपेंड है। लेकिन ऊपर का जो होता है कली की चौड़ाई वो हमें निकालनी होती है। तो उसका एक फॉर्मूला होता है कि जो भी आपकी कमर है और जितनी कली का आप lehenga या ड्रेस जो भी बना रहे हैं उनका आपस में भाग कर दो, यानी कि वेस्ट डिवाइडेड कली, जितनी आपकी वेस्ट है और जितनी आप कली का बना रहे हैं उन्हें आपस में फॉर्मूला सेम रहेगा, चाहे आप 8 कली का बनाए, 10, 12, 16, 18 या 20, कितनी भी कली का आप lehenga बनाए फॉर्मूला सेम रहने वाला है। हम यहाँ 20 कली का lehenga बना रहे हैं तो ये मैंने 20 कली लिख दिया है, इसी के हिसाब से मैं डिवाइड करूंगी। तो कलियां हमारी 20 है और कमर हमारी 40 है, तो इन दोनों का आपस में भाग करना है क्योंकि हमें वेस्ट डिवाइडेड कली करना है, ठीक है। तो कली और कमर का आपस में डिवाइड कर देंगे तो कली हमारी 20 है और कमर 40 है, तो 20 दूना 40 यानी कि 2 इंच आएगा। आप चाहे तो मोबाइल में कैलकुलेशन कर लीजिएगा या आप सिंपली इस तरह से ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी, तो इस तरह से 2 निकल कर आया है हमारा। सेम इसी मेथड से आपको अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग निकाल लेना है, तरीका सेम रहेगा, कली को कमर से डिवाइड करना है। तो हमारा 2 इंच आया। अब इसमें हमें आधा इंच इस साइड कली को ज्वाइन करने में जाएगा और आधा इंच इस साइड, तो टोटल हम 1 इंच इसमें सिलाई मार्जिन ऐड करेंगे। जो भी आपका निकल कर आ रहा है उसमें 1 इंच आप सिलाई मार्जिन ऐड कीजिए कली में, तो हमारा आ गया 3 इंच यानी कि 3 इंच। तो ये हमारी कली की चौड़ाई निकल कर आ गई है। सेम इसी तरह से आपको निकालना है। तो यहाँ से यहाँ हमारा कितना रहेगा, थ्री इंच रहेगा। और नीचे तो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह ले सकते हैं। तो ये तरीका होता है कली की चौड़ाई निकालने का और इसमें आप किसी भी साइज़ का लेकर निकाल सकते हैं। तरीका और मेथड जो है वो सेम रहने वाला है, कोई भी चेंज नहीं होगा, बस कमर में दो इंच की लूजिंग ऐड करना है। अब हम लेंथ का देख लेते हैं, ठीक है? तो लेंथ आपको किस तरह से लेना है कली की। तो देखिए, लहंगे की जो आपकी फुल लेंथ है, उतनी ही हमें कली की लेंथ लेना होती है। भले ही इसमें डेढ़ इंच का बेल्ट ऐड होता है, लेकिन डेढ़ इंच हमारा सिलाई में भी जाता है। देखो, ये जैसे कली में ये lehenga है हमारा, डेढ़ इंच का हमारा इसमें बेल्ट ऐड हो गया, लेकिन हाफ़ इंच ऊपर बेल्ट और लहंगे को स्टिच करने में जाता है, या आधा इंच हमारा स्टिच में गया, ठीक है। लेंथ हमारी रेडी हमें 43 चाहिए, है ना। आधा इंच हमारा बेल्ट और लहंगे को स्टिच करने में गया और एक इंच नीचे फोल्डिंग में गया, तो टोटल कितना हो गया, डेढ़ इंच हो गया, 1.5। और 1.5 का ही हमारा बेल्ट ऐड होगा, लेकिन 1.5 हमारा स्टिचिंग में भी तो जा रहा है, तो इसीलिए हम जितनी हमारी लहंगे की लंबाई है उतनी ही हम कली की लंबाई लेंगे, क्योंकि जितना सिलाई में जाएगा उतना हमें मिल भी जाएगा। तो जितनी आपकी लहंगे की लेंथ तैयार है उतनी ही आप ले लीजिएगा, ठीक है। तो ये आप इसका स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। 43 मुझे रेडी चाहिए, तो कली की लंबाई भी मैं 43 ही ले लूँगी। अब मैं आपको पैटर्न पर कटिंग दिखाती हूँ। तो देखिए, इसकी चौड़ाई मैंने साढ़े ग्यारह ली हुई है। हाँ, जितना नीचे कली की चौड़ाई लेना है उतना पेपर ले लो और इसे फोल्ड कर दो इस तरह से। इसका हमें सेंटर निकालना है, उससे कली जो है प्रॉपर बनेगी हमारी। तो इस तरह से सेंटर मार्क कर दीजिए कली का। तो ये मैंने सेंटर मार्क किया। सेम इसी तरह से इस तरफ भी हमें सेंटर मार्क कर लेना है। आप कितनी चौड़ाई ले रहे हैं ये आपके ऊपर डिपेंड है। जो नीचे की कली की चौड़ाई है ना, उसके हिसाब से मैंने पेपर की चौड़ाई ली है। अब सेंटर निकालने के बाद लेंथ मैं आपको दिखा दूं, मैंने एग्जैक्ट 43 ही ली हुई है, कुछ भी कम ज्यादा नहीं है इसमें। तो ये 43 मेरी एग्जैक्ट लेंथ मैंने ली है। अब देखिए जो कली है वो हमें नीचे की चौड़ाई कितनी लेना है, सबसे पहले ये देख लेते हैं। तो मैं इसमें नीचे की चौड़ाई साढ़े ग्यारह ले रही हूँ, 11.5। तो यहाँ तक हमें टेप को फोल्ड कर लेना है, क्योंकि कई लोगों को आधा करना नहीं आता है। तो इस तरह से टेप को फोल्ड करना है और हमने जो सेंटर मार्किंग ली है साढ़े ग्यारह को इस तरह से रखना है कि आधा साढ़े ग्यारह का इस तरफ आ जाए और आधा इस तरफ आ जाए। तो इस तरह से हमें सेट करना है। टोटल वैसे मेरे पैटर्न की चौड़ाई साढ़े ग्यारह ही है, तो यहाँ पर इस तरह से मैंने लिया हुआ है। तो साढ़े ग्यारह का सेंटर ही आ रहा है, क्योंकि मेरी जो चौड़ाई है पैटर्न की वो पूरी इतनी ही है, साढ़े ग्यारह ही है। तो यहाँ पर मुझे मार्किंग करने की जरूरत नहीं है।
जितना भी ले इस तरह।
पर से सेंटर से ही ले, अगर आप आठ इंच चौड़ाई रख रहे हैं तो सेंटर से चार इंच इस तरफ ले और चार इंच इस तरफ ले। तो टोटल जितनी भी आपकी नीचे की कली की विड्थ है वो आपको इस तरह से लेनी है सेंटर से लेकर। तो इससे कली की फिनिशिंग काफी अच्छी आती है। तो इस तरह से मैंने ले लिया है। अब हम ऊपर की तरफ का मार्किंग करेंगे तो सेंटर से ही ऊपर की मार्किंग करना है। तीन इंच हमें चौड़ाई लेनी है जो कि हमारी निकल के आई फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। तो सेंटर से हम 1.5 इंच एक साइड लेंगे और 1.5 एक साइड लेंगे। टोटल हमें थ्री इंच लेना है, तो थ्री का आधा यानी तीन का आधा हम इस तरफ ले रहे हैं सेंटर से और तीन का आधा सेंटर से इस तरफ़ लेंगे। नीचे की कली में भी हमने ऐसा ही किया, सेंटर से हाफ़ इस तरफ़ और हाफ़ इस तरफ़। टोटल जितना भी करना है वो सेंटर से ही हमें लेना है। तो देखिए टोटल मेरा थ्री इंच हो गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। सेंटर से ही हमें लेना होता है तो ये मेरा थ्री इंच है, जो कि हमने फॉर्मूले के अकॉर्डिंग कली की विड्थ ऊपर की निकाली। अब नीचे का जो निशान है, वहाँ से इस थ्री इंच वाले निशान को इस तरह से कली के शेप में हमें मिला देना है। नीचे भी हमने ऐसा ही किया था, नीचे कली की चौड़ाई के लिए। टोटल आप जितनी नीचे की कली की विड्थ रख रहे हैं, आठ इंच, दस इंच, बारह इंच, सेंटर से उसका आधा करके एक तरफ़ लेना है और आधा करके एक तरफ़ लेना है। जैसे दस इंच ले रहे हो तो सेंटर से पाँच इंच एक साइड ले लो और पाँच इंच एक साइड ले लो। नीचे का इसी तरह से आपको करना है और ऊपर का भी ऐसा ही करना है। तो इस तरह से मैंने कली का शेप ड्रॉ कर लिया है इंच टिप से। सेम इसी तरह से एक साइड और हमें कली का शेप ड्रॉ कर लेना है। सेम इसी तरह से हमारी कली का शेप ड्रॉ हो जाएगा। ये देखिए, तीन इंच वाले निशान पर हम मिला देंगे इसे। तो ये मैंने थ्री इंच वाले निशान पर इसे मिला दिया है। अब इस तरह से लाइन ड्रॉ कर देंगे शेप के अकॉर्डिंग। इंच टेप से आपका काम आसान हो जाएगा, स्केल से हमें काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो आप इंच टेप को जिस तरह से मैं पकड़ती जा रही हूँ, सेम इसी तरह से आपको करना है। तो ये हमारी कली का शेप ड्रॉ हो गया और कली हमारी पूरी बनकर तैयार है। इसमें हमें कोई सिलाई मार्जिन लेने की ज़रूरत नहीं है। बस डायरेक्ट फैब्रिक पर रखकर आपको कटिंग करना है, चाहे आप कोई भी ड्रेस बनाए। तो अब मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ इस तरह से मार्किंग के अकॉर्डिंग कटिंग कर लेंगे हम। जो मार्किंग है उस पर एग्जैक्ट कटिंग करना है, कोई मार्जिन नहीं लेना है। तो इस तरह से मेरी कटिंग हो गई है, देख सकते हैं आप। तो ये हमारी 20 कली तैयार है। आप इसे चाहे lehenga बनाए, अनारकली बनाए या कोई पैनल ड्रेस बनाए, तरीका मेथड जो रहेगा वो सेम रहेगा, चाहे साइज़ कितना भी बड़ा हो कितना भी छोटा हो। और मैंने एक चीज़ आपको बताई दी है कि जो भी आपकी वेस्ट है यानी कि कमर है, उसमें दो इंच की लूजिंग ज़रूर लीजिएगा, चाहे आप कस्टमर का बना रहे हैं या अपना खुद का बना रहे हैं। जो भी आपकी वेस्ट है, जैसे 38 आ रही तो आप 40 ले लो, 36 आ रही तो 38 ले लो। तो दो इंच की लूजिंग ज़रूरी है। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.